हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने प्रीवियस सेशन में बताया था कि conservation agriculture based system intensification है क्या, और हमने उसमें डिस्क्राइब किया था कि उसके तीन मुख्यतः सिद्धांत हैं। उसका एक है मिनिमम सॉइल डिस्टर्बेंस, दूसरा है क्रॉप रेजिड्यू और तीसरा है हमारा क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन। अब हम बात करते हैं क्रॉप रेजिड्यू की। क्रॉप रेजिड्यू की बात करते हैं तो उसके लिए हमें मशीनें चाहिए, जैसे कि क्रॉप रेजिड्यू को मैनेज कैसे करें, उसमें सीडिंग कैसे करें, उसमें प्लांटिंग कैसे करें। अब हम बात करते हैं क्रॉप रेजिड्यू मैनेजमेंट की, जहाँ के भी 10 से 12 टन या 8 से 12 टन क्रॉप रेजिड्यू हमारे फील्ड में होता है आफ्टर कंबाइन हार्वेस्ट। जहाँ पे कंबाइन हार्वेस्ट नहीं है, मैनुअल हार्वेस्ट है, वहाँ पे क्रॉप रेजिड्यू के लिए वहाँ पे सिंपल मशीन यूज में काम कर सकते हैं। लेकिन जहाँ पे कंबाइन हार्वेस्ट है, जहाँ जहाँ गई है राइस, वीट और अदर सिस्टम में और बहुत ज़्यादा रेजिड्यू ऊपर रहता है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है सीडिंग की, सीडिंग मैकेनिज्म की, क्योंकि अगर जनरल मशीन यूज़ करोगे तो सारा रेजिड्यू में ड्रैग होता है और मशीन दो मीटर भी नहीं चलती है और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आते हैं। उसके लिए हमने एक प्रयोग किया और कैसे नई मशीन को डेवलप करें। इसके लिए ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट साथ में, भारत गवर्नमेंट के साथ में, उसमें सिर्फ पी है, सिमिट है, राइस वीट कंसोर्टियम था और ईरी था, उन्होंने एक साथ मिलकर एक प्रोजेक्ट शुरू किया कि एक नई मशीन जिसका ईजाद करें, उसका नाम है हैप्पी सीडर। हैप्पी सीडर है क्या, इसके अगर देखें हमने 2001 में शुरू किया और उससे अब करते करते 2018-19 आ गए। अगर इसके टोटल वर्जन देखें तो इसके अभी तक 15 वर्जन करीब करीब आए हैं। जो पहला प्रोटोटाइप था उसमें ठीक है वो सीडिंग में मैकेनिज्म था, लेकिन उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम थी। पहला प्रॉब्लम क्या था कि बहुत power requirement is almost like 80 to 100 percent horse power इसकी रिक्वायरमेंट थी। और दूसरा प्रॉब्लम क्या था कि वो पहले रेजिड्यू को लिफ्ट करती थी, फिर सीडिंग मैकेनिज्म होता था और उसके बाद में उसको थ्रो करती थी, तो उससे जर्मिनेशन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आया करती थी। उसके बाद में धीरे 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 इसमें डेवलपमेंट हुए और फाइनली हमें एक one of the best prototype मिल गया। अब हैप्पी सीडर है क्या? हैप्पी सीडर एक ऐसी मशीन है जो कि धान, गेहूं, एनी क्रॉप रेजिड्यू जिसका 8 से 12 टन लोड हो, उसके अंदर जो कि वो इवन डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए फील्ड में, उसमें बगैर जुताई के, बगैर सॉइल डिस्टर्बेंस के, बगैर कोई कोई समस्या के सिंगल यू नो ऑपरेशन में सीड और फर्टिलाइजर को राइट प्लेस पे डाल दे या फिर उसको प्लेसमेंट कर दे।